ये बड़ी और एहम जानकावी स्वक की सामने आ रही है पीम मोधी के साथ संभावित मंत्रियों की ये बड़ी बैठक हुई है एक घंटे की मीटिंग में पीम ने बड़ा एजेंडा सेट किया है ये बड़ी और एहम जानकावी स्वक की सामने आ रही है नवेंद्र मोधी के स शपत नरेंद्र मोदी आज लेते हुए नज़र आएंगे आज शपत ग्वेहन समहरों है और आश्राम सवसाथ पर शपत ग्वेहन समहरों होगा और नरेंद्र मोदी प्रदान मंत्री पर की शपत लेंगे साथी पियम मोदी के साथ आज संभावित मंत्रियों की बड़ी बैठक हुई है एक घंटे की मीटिंग में पियम ने एक नया एजेंडा भी सेट किया है और सभी संभावित मंत्रियों ने पियम मोदी से मुलाकात की है और नरेंदर मोदी के साथ सम्भावित मंत्रियों के बैठक काफी एहम मानी जा रही है ये बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे हैं आज श्राम 17 बजे ये शपक गहर समाव होगा उससे ठीक पहले नरेंदर मोदी ने संभावित मंत्रियों के साथ ये बड़ी बैठक की है जो काफी एहम मानी जारी है बता दे कि ये मीटिंग कभी बेग घंटे चली है और संभावित मंत्रियों की ये बैठक ली गई है और सभी को जरूरी दिशा निर्देश इस बैठक में दिये गए हैं लगातार दिल्ली पहुचने का सिलसला भी जारी है कड़ी सुरक्षा के बीच आज शपत ग्रहन समारों होने वाला है ये बड़ी बैठक आज संभावित मंत्रियों की की गई है आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि नरेंदर मोदी कुद इस बैठक को सं अब भी एहम मानी जा रही है एंडिये के बड़े नेता इसमें शामिल है आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं अमिट्षा जीतनराम मांजी जोति रादित्य सिंद्या ये तमाम बिगत नेता इस बैठक में नजब आ रहे हैं और नरेंदर मोदी ने इस बैठक को संभाव भी किया है साथ उन्होंने कई बड़े दिश्वा निर्देश भी दिये हैं उन्होंने कहा है कि 2047 तक भारत को विक्सित भारत के तौई पर हम देखते हैं और इसके लिए तमाम दिश्वा निर्देश आज जारी किये गए हैं तभी को आगे के लिए रोट मैप और विजन तैयार करने के लिए भी दिशानिवदेश दिये गए हैं बतादे कि आज शाम सवा साथ बजे नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्वी पत की शपत लेने वाले हैं जिसको लेकर सभी तैयारिया पूरी कर ली गई है और आज ये संभाविक मंत्वियों की एक घंटे की जो मीटिंग हुई है ये काफी एहम मानी जा रही है ये बड़ी बैठक मानी जा रही है और नरेंद्र मोधी के साथ एंडिये दर्के काफी दिगज निता इस बैठक में भी नज़र आ रहे हैं हर्दीपुरी, जीतनरामान जी, राजनात सिंग, शिर्रास सिंग्छोहान, जोति रादेत स इंदिया अठाफले जैसे तमाम नेता इस बैठक में मौजूद रहे और सभी को ये देशा निर्देश जारी किये गए हैं और आज शाम ये शपत ग्रहन सम्हारों भी काफी यादकार हुने वाले